नमस्कार दोस्तों मैं सुनिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके ये अपने यूटूब चैनल पे एस सिंपल है जी बी सीडी तो दोस्तों आज की वीडियो हम जानेंगे 50 चास most important जीके के question जो परते competitive exam के लिए काफी महते पून हैं फिर चाहें आप किसी भी competitive exam की study करते हो like SSC, Railway, Group D, NTPC, CGL या कोई सा भी exam हो XYZ जिस किसी exam की आप study करते हो या preparation करते हो तो ये वीडियो आप ही के लिए है इस वीडियो को आप शुरू से लेकर end तक देखते रहे हैं और वीडियो के last में आप अपना score comment box में जरूल बता के जाएं कि आपने 50 में से कितने का साही जवाब दिया और कितने का रहूं यहाँ पर परते question के लिए 2-3 second का समय दिये जाएगा सोचने का उसके बाद answer बता दिये जाएगा और आप हमें Instagram पर फोलो कर सकते हैं वहाँ पर विम्य जिके से लेटेड अच्छे अच्छे post send करता रहता हूं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो यहाँ पर C option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा इतिहास का जनक और हमारा अगला question है भारतिय राष्टिय धोज को कब अपनाया था यह भी important question है यहाँ C option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा 22 July 1947 को और हमारा अगला question है किस अधिवेशन में सरोजनी नाइडू 1925 में कांग्रेस की अध्यक्ष वनी तो यहाँ पर B option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा कानपुर और हमारा अगला question है 2011 की जन्गन्ना के अनुसार भारत का जन्संक्या घनत्व कितना था तो इसका C option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा 382 पर्तिवर्ग केमी और हमारा अगला question है सिंबल 12 राष्ट्य उध्यान किस राज्य में स्तित है तो यह हो जाएगा हिमाचर पर्देश B option जो है विल्कुल correct हो जाएगा और हमारा अगला question है सत्रंज में भारत की पर्ता महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी तो यहाँ A option जो है विल्कुल correct हो जाएगा S विजय लक्षमी और हमारा अगला question है रयत बाड़ी पर्था किस ने शुरू की थी यह भी important question है तो इसका C option जो है विल्कुल correct हो जाएगा थामस मुन्रो और हमारा अगला question है अंतर राष्टिय परिवार दिवस कम मनाया जाता है important day है यह तो इसका A option जो है विल्कुल correct हो जाएगा 15 मई और हमारा अगला question है अंतर राष्टिय परिवार दिवस 2020 के विशे क्या था तो इसका विशे था families in development इसका B option correct हो जाएगा और हमारा अगला question है विवू किस राज्जे का परसिद लोग नित्या है तो इसका A option जो है विल्कुल correct हो जाएगा असम और हमारा अगला question है अवन्ति का मद्य पर्देश के किस नगर का प्राचिन नाम था B option जो है विल्कुल correct हो जाएगा उज्जेन और हमारा अगला question है कीरती इस्तंब का निर्मान किस ने करवाया था ये भी important question है अगर आप इसका अंसर जानते हैं तो प्लीज comment box में जरूल बताएगा और जो ये इसका अंसर है वो हो जाएगा राणा कुम्भा A option correct हो जाएगा और हमारा अगला question है किसके सासनकाल में black hall दुरुगटना घटित होई थी तो यहाँ पे C option जो है correct हो जाएगा सिराजुद दौला और हमारा अगला question है गुरु नानक देव का जनम कब हुआ था इसका B option जो है विल्कुल correct हो जाएगा चौदा सो उनत्तर में और हमारा अगला question है मानव सरीर की सबसे लंबी ग्रंथी कौन सी है तो यहाँ C option जो है विल्कुल correct हो जाएगा यक्रत और हमारा अगला question है अंतर राष्टिय मुद्रकोष्ट का मुख्याले कहाँ पर है इसका जो मुख्याले वो है वासिंग्टन D.C. A option correct हो जाएगा और हमारा अगला question है विस्व जन संख्या दिवस कम मना जाता है अगर आप इसका अंसर जानते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूल बताएं और यहाँ पे C option बिल्कुल correct हो जाएगा 11 जुलाई और हमारा अगला question है इराक देश की राजधानी क्या है अगर आप जानते हैं तो प्लीज बताएं comment बॉक्स में तो यहाँ पे A option जो है correct हो जाएगा बगदाद और हमारा अगला question है किस अनुचेद के तहत राज्यो में राष्टपती सासन लागू किया जाता है तो यहाँ पे B option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा अनुचेद 356 और हमारा अगला question है जै जै जवान जै किसान का नारा किस ने दिया था तो इसका D option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा लाल बहादूर सास्त्री और हमारा अगला question है नोहा कलिकाई जल परपात किस राज्य पे श्तित है इसका D option जो है correct हो जाएगा मेगाल लिया और हमारा अगला question है भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है तो यहाँ पे B option जो है correct हो जाएगा गुजरात और हमारा अगला question है भारत की सीमा कितने देशों के साथ लगती है अगर आपको पता इस question का answer तो please comment box में जरूल बताएं तो यहाँ पे B option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा साथ देशों के साथ लगती है और हमारा अगला question है पुशकर जील भारत के किस राज्य मेश्तित है तो इसका A option जो है बिल्कुल correct हो जाएगा राजिस्थान और हमारा अगला question है सचिन तेंदूलकर ने अपना सोवा सतक किस के खिलाप लगाया तो यहाँ पे D option जो है correct हो जाएगा बांगलादेश के खिलाप बनाया था सोवा सतक और हमारा अगला question है किस vitamin की कमी से रतोंदी होता है तो यहाँ C option जो है correct हो जाएगा vitamin A और हमारा अगला question है किस रोग को हनु इस्तंब भी कहते हैं तो इसका B option जो है बिलकुल correct हो जाएगा titanus और हमारा अगला question है India of my dream नामक पुस्तक किस ने लिखी थी impotent book है तो यहाँ पे D option जो है correct हो जाएगा महत्मा गांधी और हमारा अगला question है guardian नित्य किस देश में किया जाता है तो यह किया जाता है सिरिलंका में A option जो है correct हो जाएगा और हमारा अगला question है दुनिया में पहली महिला परदान मंत्री कौन बनी तो यहाँ पे यहाँ पे B option जो है correct हो जाएगा सिरी माबो भंडार नाइक के और हमारा अगला question है टेहरी बांद किस नदी पे बना है उआ है तो इसका A option जो है correct हो जाएगा भागी रती नदी पर और हमारा अगला question है बिहार से 587 के विद्रो का नेत्रत किस ने किया D option जो है correct हो जाएगा कुमर सिंग और हमारा अगला question है सार्क की स्थापना किस वर्स में हुई थी तो इसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1985 में D option correct हो जाएगा और हमारा अगला question है बरत्मान में जारखंड के मुख्यमंत्री कौन है तो बरत्मान में जारखंड के मुख्यमंत्री है हेमंत सोरोन और हमारा अगला question है सोमनात मंदिर किस राज्य में इस्थित है इंपोडेंट मंदिर है तो ये हो जाएगा ए उप्सन जो है बिल्कुल correct हो जाएगा गुजरात और हमारा अगला question है मुख्य चुनाव आयक्त की निक्ति कौन करता है तो यहाँ ए उप्सन जो है बिल्कुल correct हो जाएगा राश्ट्य पती और हमारा अगला question है भारत के वर्तमान में मुख्य चुनाव आयक्त कौन है इंपोडेंट question है तो इसका C option यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा सुनील अरोडा और हमारा अगला question है डाइनोमो का आविस्कार किस ने किया था तो यहाँ पर A option जो है correct हो जाएगा माइकल फैराडे और हमारा अगला question है जिब्राल्टर, जल्डम, रूमध्य, किन दो देशों के बीच है तो यहाँ पर C option जो correct हो जाएगा मोरको और इस्पेन और हमारा अगला question है विस्व का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश कौन सा है तो यहाँ पर D option जो correct हो जाएगा कजाखिस्तान और हमारा अगला question है सिब्र, समुद्रम, जल्परपाद किस नदी पर इस्तित है तो यह हो जाएगा कावेरी नदी D option जो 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 जाएगा और हमारा अगला question है सावर, मती, नदी किस सेर के किनारे भहती है important question है यहाँ B option जो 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 जाएगा एहमदाबाद और हमारा अगला question है अर्जुन पुरुसकार किस छेत्र में दिया जाता है तो यह दिया जाता है खेल कूद के छेत्र में C option correct हो जाएगा और हमारा अगला question है अर्जुन पुरुसकार कि सुरुवात कब होई थी? तो अर्जुन पुरुसकार कि सुरुवात होई थी 1961 में A option correct हो जाएगा और हमारा अगला question है सरीर का तापमान किसके दुआरा नियंत्रित किया जाता है? तो इसका C option यह और correct हो जाएगा Hypothalamus और हमारा अगला question है पांच नदियो का राज्य है किसे कहा जाता है? अगर आप इसका अंसर जानते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूल बताएं और जो इसका अंसर है वो हो जाएगा पंजाब B option यह correct हो जाएगा और हमारा अगला question है ज्यानपीट पुरुषकार के पर्थम विजेता कौन थे? इसका A option यह बिल्कुल correct हो जाएगा संकर कुरूप और हमारा अगला question है सुन्दरवन राष्ट्य उध्यान किस राज्य में इस्तित है? तो यह है पश्चिम बंगाल B option यह बिल्कुल correct हो जाएगा और हमारा अगला question है दक्षिन अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो इसका B option जो यह correct हो जाएगा ब्राजील सबसे बड़ा देश है और वीडियो का last question है जामा मजजित का निर्माण किस मुगल सासक ने करवाया था? इसका अंसर प्लीज कमेंट बॉक्स में भी बताएग और जो जामा मजजित का निर्माण करवाया था वो करवायता सा जहाने C option correct हो जाएगा और इसी के साथ यह वीडियो समाप्त होती है अगर आपके कोई डाउट सो इस वीडियो से related किसी भी question में कोई problem हो तो आप हमसे comment box में पूछ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज यार एक like कर दो और एक share देवलू कर अपने मित्रों में इसी के साथ जय हिंद जय भारत अगर आपके कर दो